हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका केपी क्लास से स्वागत हैं आज हम जून 2013 की पार्शल दिफ्रेंशल इक्वेशन की कोशी प्रॉब्लम है वह सौल करेंगे ठीक है और पार्ड बी की प्रॉब्लम है ऍथी प्रॉब्लम फोर्ट फिर्स और पार्ट इफ्रेंशल एक्वेशन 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 आप्लट इक्वेशन जानते हैं इक्वेशन ग्रॉब्लम में लागी है upon del y equals to z तो इसकी auxiliary equation क्या हो जाएगे हमार पास dx upon इस P का coefficient क्योंकि हम जानते है P क्या होता है del z upon del x Q क्या होता है del z upon del y ठीक है तो इस P का coefficient कितना है x equals to dy इस P का coefficient कितना है Q का y equals to dz right hand side में rr कितना हमार पास z ठीक है यह हमारी क्या आगी auxiliary equation आगी तो हमने auxiliary equation चेक कर ली dx upon x dy upon y dz upon z अब देखिए हम क्या करते है 2 2 के combination लेके इनके arbitrary function find out करते हैं और फिर हमको उसमें initial conditions put up करके उसका solution find out करते हैं तो देखिए सबसे पहले हमने इन दोनों को लिया ठीक है तो देखिए first 2 ठीक हम दे ले लिया तो देखिए dx upon dy equals to dy upon y इसका solution find out करते हैं क्या मिलेगा log x equals to log y plus log of c तो log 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 antilog लेते हैं दोनों सेट एक सेट एक सेट क्या आज़ेगा यसी ठीक है c1 c1 तो देखिए c1 का स्कार हमें क्या मिलेगा एक स्क्वार अपन यसक्वार ठीक है यह find out करने के बाद हम उसके उपर बाउंड जो भी इनिशिल कंडिशन है वो पुट कर देंगा ठीक है बन बाई आप देखिए हम लास्ट टू लेते हैं लास्ट टू तो देखिए dy upon y dz upon z क्या मिलेगा हमें log of y log of z plus log of c2 तो देखिए y equals to z c2 यहां से c2 को स्क्वार क्या मिलेगा y square upon z square हमने दोनों arbitrary constant find out कर लिए एक तरह से कह सकते है arbitrary function तो देखिए partial differential equation में किसी भी solution को कैसे लगा जाता है just suppose कि यह u v2 solution है ठीक है तो u v2 solution है तो कैसे लिखते है यू equals to phi of v function के रूप में लिखते है ठीक है या फिर v equals to phi of u या फिर phi of u, v equals to 0 इन तीन तरह से हम किसी function को लिख सकते है तो देखिए अब हमने क्या करना है इन दोनों function से xy variable पहले तो हमको यहां से discard करना है ठीक है सबसे पहले क्या करेंग हम xy variables को हटाएंगे जो भी z variables है क फिर हम क्या करेंगे इन c1 c2 जो भी equation हमें find out होगी उसमें फिर वापस हम इन c2 की क्या रखेंगे value रखेंगे तो हमने क्या क्या है आउकजलर equation से दोनों first two and last two से हमने दो constant के रूप में equation find out कर ले ठीक है सबसे पहले c1 square equals to x square upon y square दूसरी c2 square equals to y square upon z square अब देखिए यह equation first औ 1 and z equals to 1 ठीक है अब देखिए by equation first देखिए c1 square x square y square अब हम क्या करते है इस y square की value यहां से put up करते है क्या है x square 1 minus x square ठीक है यह हो क्या है अब देखिए equation second से c2 square equals to y square z square ठीक है अब देखिए initial condition से y square की value हम क्या रख सकते है 1 minus x square z की value कितनी है 1 का whole square तो c2 square हमें मिला 1 minus x square ठीक है और x square की value हमें क्या मिलीगी 1 minus c2 का whole square ठीक है नबом से हमें 7 x y z जो भी है वो यह इन षटाने है अब देखिए c1 square equals to x square की value क्या है है हमाल पास 1 minus c2 का whole square ठीक्थ है सबकु छट गया अब देखिए हमारा पास क्या है इसके अंदर से वापस से वैल्यू पूटप करेंगे तो देखिए कैसे पूटप करेंगे अब हमें मिला है 1-C2 का स्कॉर एकोस्ट सीवन स्कॉर देखिए एक बाल माँ आपस आपको डिवैंच कर देता हूँ देखिए दू एक्वेशन हमें जैसे हमें हमने इनिचल वैल्यू पूटप की ठीक है जैसे इसके अंदर हमने वाई स्कॉर की वैल्यू पूटप की वन स्कॉर अब हमें देखिए इसमें एक्स स्कॉर की वैल्यू फाइंड आट करने थी तो हमने एक्स स्कॉर को इसी के रूप में लिखा 1-2y स्कॉर फिन तीनों के कॉंबिनेशन से हमने एक्स वाई जैड को डिसका हठा दिया ठीक यहां से एलिमिनेट कर दिया तो सीवन सीट करते हैं वापस 1-1-2-1-2-2-1-2-1-2-1-2-3-1-2-1-1-2-1-2-1-2-2-1-2-1-2-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-2-1-2-1-1-2-1-2-2-1. देखिए यह हमारा कि आएगा इसका solution आजागा required solution तो देखिए इसमें क्या था कि जो initial condition थी थोड़ी क्या थी tough level की थी तब हमने क्या क्या दोनों arbitrary constant बे अलग अलग से हमने इस initial condition को put up किया और otherwise अगर initial condition अगर simple way में है given है तो हम उसमें direct पूट कर सकते हैं किस तरह से करके इस तरह से करके अंगर उसमें direct पूट कर सकते हैं तो देखिए हमारा required solution क्या यहा जैड इक्वल स्टू एक्स स्क्रार प्लस वाय स्क्रार की पार वन अपॉन टू तो देखिए only options 4 क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा किस तरह की प्रॉब्लम थी कोशी प्रॉब्लम जो जून दूजा तेरा के अंदर पूची कही थी बहुत ही simple तरीके से मैंने आपको explain किया है और अगर friends अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कर हो जाएगा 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 इस चैनल को share करें